हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel exam pass करें में। तो सबसे पहले तो आपको मेरी तरफ से नए साल की बहुत बहुत शुभकामनाएं। I hope कि आगे आने वाला जो साल है 2022, जो कि आज से शुरू हो रहा है, उसमें आपने जो जो आपके जीवन में लक्ष्य निर्धारित किए हैं उन सभी को आप अच्छे से अचीव करो और पूरी जोश और मस्ती के साथ आप पढ़ो और अच्छे से अपनी तैयारी करो। तो सबसे पहले आपको साल 2022 के लिए हैप्पी न्यू ईयर। ओके, तो जैसे कि आपको पता है, स्वामी विवेकानंद जी का एक कोट है कि उठो, जागो और दौड़ो, और तब तक मत रुको जब तक आप अपने लक्ष्य को हासिल ना कर लो। तो यही चीज़ आपको आपके लाइफ में फॉलो करनी है और आपको तब तक दौड़ते रहना है, तब तक आपको चलते रहना है जब तक आप एक अच्छी सी गवर्नमेंट जॉब या जो भी आपका एक ड्रीम है, एम है, उसे हासिल ना कर लो। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं आज की हमारी क्लास, जिसमें हम डिस्कस करेंगे 1 जनवरी 2022 की जितनी जो करंट अफेयर है वो सारी की सारी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर हम डिस्कस करेंगे। जो जितने भी आपके एग्जाम है, चाहे एसएससी Railway हो, चाहे यूपीएससी प्री तक का एग्जाम हो, राजस्थान का जो आरएएस एग्जाम होता है, BANKING या HSSC, कोई भी एग्जाम हो जिनमें अगर करंट अफेयर पूछी जाती है तो वो सारी की सारी करंट अफेयर आपकी इस वीडियो से कवर हो जाएगी। आपको इस वीडियो के बाद कहीं पर भी जाकर प्रैक्टिस करने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है, क्योंकि ये इस वीडियो में जितने जो करंट अफेयर है वो इस हिसाब से तैयार की गई कि जितने भी जो वन डे एग्जाम है उन सभी को ये कवर कर लेगी। और आपको सिर्फ एक बात बोलूँगा, मैं शुरू में बोलूँगा कि अगर आपको लगे कि इस वीडियो में आपको कुछ भी अच्छा सीखने को मिला है तो प्लीज़ आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर कर देना। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं आज की हमारी क्लास Exam Pass Kare. तो सबसे पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है कि ग्लोबल फैमिली डे कब मनाया जाता है। ठीक है, ग्लोबल फैमिली डे कब मनाया जाता है? तो आपके सामने स्क्रीन पर आपके ऑप्शन आ रहे हैं, 1 जनवरी को, 4 जनवरी को, 9 जनवरी को या फिर 12 जनवरी को। तो इसका जो राइट आंसर क्या होगा वो होगा 1 जनवरी को। देखिए, 1 जनवरी को नई साल तो होती ही होती है, इसके अलावा जो ग्लोबल फैमिली डे है वो भी एक साल को 1 जनवरी को हर साल मनाया जाता है। ये आपको ध्यान में रखना है। ओके, तो पहला क्वेश्चन आपका क्या हो गया, ग्लोबल फैमिली डे कब मनाया जाता है? तो 1 जनवरी को मनाया जाता है। सेकंड क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है कि विजय हजारे ट्रॉफी जो कि 2021 है उसको कौन से राज्य की टीम ने जीता है? तो आपके सामने ऑप्शन है, पहला है हिमाचल प्रदेश, दूसरा है हरियाणा, तीसरा है सिक्किम और चौथा है गुजरात। तो बताइए कि विजय हजारे ट्रॉफी 2021 को किसने जीता है? तो इसका जो राइट आंसर क्या होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि हिमाचल प्रदेश इसका बिल्कुल राइट आंसर है। तो चलिए थोड़ा सा हम जान लेते हैं कि विजय हजारे ट्रॉफी के बारे में। देखिए हिमाचल प्रदेश ने अभी, अगर आपसे एग्जाम में पूछे कि विजय हजारे जो ट्रॉफी है 2021 उसको किसने जीता है, तो हिमाचल प्रदेश ने जीता है। किसको हराया है तो तमिलनाडु को हराया है। और एक बात और इंपॉर्टेंट कि हिमाचल प्रदेश ने पहली बार ये जो चैंपियनशिप है वो जीती है विजय हजारे 2021 में पहली बार उन्होंने जीता है। और आपसे एग्जाम में पूछ लेते हैं खिलाड़ियों के बारे में कि कौन सा खिलाड़ी कौन से खेल से संबंधित है, तो देखिए शुभम अरोड़ा अगर आपके एग्जाम में पूछते हैं कि कौन से खेल से संबंधित है, तो शुभम अरोड़ा क्रिकेट से संबंधित है। और ये कौन सी टीम के खिलाड़ी है, तो ये हिमाचल प्रदेश टीम के खिलाड़ी है। इतना आपको याद रखना है। तो चलिए बात अगर हिमाचल प्रदेश की चलिए तो थोड़ा सा हम हिमाचल प्रदेश के बारे में भी जान लेते हैं। ठीक है, तो देखिए हिमाचल प्रदेश की जो राजधानी है वो क्या है? शिमला है। हिमाचल प्रदेश का जो राज्य पशु क्या है? बर्फानी तेंदुआ है। राज्य पक्षी जुजुराना है और राज्य फूल गुलाबी बुरंस है। आपको तीन चीजें आपको मैं बता देता हूं, बाकी चीजें आप वीडियो को पॉज कर कर आराम से पढ़ लीजिए ताकि आपके एग्जाम में इनमें से आपको कोई ना कोई क्वेश्चन देखने को जरूर मिलेगा। तो पहला कि अभी हिमाचल प्रदेश के सीएम कौन है, तो जयराम ठाकुर है। और जो गवर्नर कौन है, तो राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर है। और अभी हिमाचल प्रदेश का जो हाई कोर्ट है उसके चीफ जस्टिस कौन है, तो मोहम्मद रफीक है। ठीक है, बाकी जो चीजें हैं राज्यसभा सीटें, लोकसभा सीटें और विधानसभा सीटें, ये आप आराम से वीडियो को पॉज कर कर इनको देख लीजिए। ओके, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कि राष्ट्रीय विषाणु विज्ञान संस्थान की प्रथम महिला निदेशक कौन थी? देखिए आपके सामने फोटो है, अगर आप फोटो से पहचान सकते हैं तो अच्छी बात है, वरना ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर आने वाले हैं। पहला ऑप्शन है सोनम देवी, दूसरा है खुर्शीद एम पावरी, थर्ड है सोनल परमार, फोर्थ है गायत्री देवी। तो राष्ट्रीय विषाणु विज्ञान संस्थान की प्रथम महिला निदेशक कौन थी? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? Option number B, Khurshid M Pawri राष्ट्रीय विषाणु विज्ञान संस्थान की प्रथम महिला निदेशक थी। चलिए थोड़ा सा इसके बारे में जान लेते हैं। राष्ट्रीय विषाणु विज्ञान संस्थान जिसे क्या बोलते हैं, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी यानी कि NIV। इसके ये कहाँ पर है, तो ये पुणे के अंदर है। ठीक है, और ये जो निदेशक है खुर्शीद एम पावरी, ये कौन थी? ये इसकी पहली महिला निदेशक थी जो कि 1977 से 1978 तक, 1988 तक रही थी ये, लगभग 10 साल। और इनका अभी हाल ही में मुंबई में 94 साल की एज में इनका निधन हो चुका है।
और ये कब पैदा हुई थी? तो 1927 में ये पैदा हुई थी। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि आपके एग्जाम में पूछ लेते हैं कि ये जो पर्सनैलिटी है खुर्शीद एम पावरी, ये किससे संबंधित है? तो ये कि वायरोलॉजिस्ट थे, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। और जो राष्ट्रीय विषाणु विज्ञान संस्थान है ये कहाँ पर है? तो ये पुणे के अंदर है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। ओके, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि 2021 का राष्ट्रीय बिलियर्ड जो खिताब है वो किसने जीता है? तो अगर आप फोटो देखकर पहचान सकते हैं तो बहुत ही अच्छी बात है, वरना ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर आ रहे हैं। पहला ऑप्शन है कि विजय गुप्ता, दूसरा है बलदेव प्रकाश, थर्ड है पंकज आडवाणी और फोर्थ है नीरज कुमार। तो चलिए देखते हैं इसका राइट आंसर क्या होने वाला है। तो इसका राइट आंसर है option number C, Pankaj Advani. Okay, ये फोटो में बिल्कुल क्लियर नजर आ रहे हैं पंकज आडवाणी हाथ में ट्रॉफी लिए हुए, जिन्होंने राष्ट्रीय बिलियर्ड खिताब 2021 को अपने नाम किया है। अगर आपके एग्जाम में पूछे इन्होंने किनको हराया था, तो इन्हें किनको हराया था? तो ध्रुव सीतवाला को इन्होंने हराया था और ये 11वीं बार चैंपियन बने। ये भी आपको ध्यान में रखना है, एक अपने आप में एक रिकॉर्ड है 11वीं बार चैंपियन बनना। और देखिए ये कहाँ पर आयोजित हुई थी? तो ये भोपाल के अंदर हुई थी। कहाँ पर? भोपाल, मध्य प्रदेश में इसको आयोजित किया गया था 2021 की। और ये 88वीं नेशनल बिलियर्ड और स्नूकर चैंपियनशिप थी जिसे क्यू स्पोर्ट्स इंडिया द्वारा आयोजित किया गया था। तो ये आपको ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कौन से देश ने हाल ही में विश्व का पहला ड्यूल मोड वाहन पेश किया है? आप स्क्रीन में देख रहे हैं ये फोटो है उसकी, ड्यूल मोड। ड्यूल मोड मतलब कि इसमें दो टाइप के इसमें मोड होंगे। कैसे आप स्क्रीन पर अभी आप देखोगे। तो पहले इसका आंसर देखते हैं कि किसने इसको बनाया है, रूस ने, भारत ने, इजराइल ने या फिर जापान ने। तो ऐसे तो काम सिर्फ जापान ही करता है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? जापान इसका राइट आंसर है। तो चलिए थोड़ा सा इसके बारे में हम अच्छे से पता करते हैं कि एक्चुअल में ये क्या चीज़ है। तो देखिए एक तरह का ये एक बस है जो कि सड़क पर तो चलती है, इसके अलावा ये पटरी पर भी चलाई जाती है, जिसे दुनिया में सबसे पहले किसने बनाया है? तो जापान ने इसको बनाया, जिसे DMV यानी ड्यूल मोड व्हीकल भी इसे कहा जाता है, जो कि एक मिनी बस की तरह दिखता है और इसमें रबड़ के टायर भी लगे हुए हैं जिसे सड़क पर चलता है, और इसके साथ इसमें स्टील के पहिए भी लगे हैं जिससे ये पटरी पर भी चल सकता है। अगर बात करते हैं पटरी पर तो इसकी स्पीड लगभग 60 किलोमीटर प्रति घंटा है और सड़क पर इसकी स्पीड कितनी है? तो 100 किलोमीटर प्रति घंटा है। और इसमें एक बस में एक साथ 21 यात्री इसमें सफर कर सकते हैं। तो विश्व का जो पहला ड्यूल मोड वाहन है वो किसने बनाया? तो जापान ने बनाया है। ओके, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में कौन से बैंक ने ग्रीन फिक्स्ड डिपॉजिट शुरू किया है? ठीक है, ग्रीन फिक्स्ड डिपॉजिट शुरू किया है। तो आपके सामने इसके आंसर और जो, तो पहला इसका क्या होगा ऑप्शन, SBI bank ने स्टार्ट किया है, या फिर HDFC ने, या फिर इंडसइंड बैंक ने, और फोर्थ है PNB bank ने। तो इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी, सॉरी, तो इसका क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। तो थोड़ा सा चलिए डिटेल में इसके बारे में पढ़ते हैं कि ये जो इंडसइंड बैंक है, इसका नाम ही कुछ अजीब सा है, ठीक है। ये क्या है कि भारत में एक निजी क्षेत्र का बैंक है, यानी जो प्राइवेट क्षेत्र का बैंक है, और इसकी स्थापना 1994 में किसने की थी? श्रीचंद पी हिंदुजा ने इसकी स्थापना की थी। ये देखिए जो नाम है, आपने इंडस सुना होगा, इंडस सिविलाइजेशन, सिंधु घाटी सभ्यता, ठीक है। तो ये सिंधु घाटी सभ्यता से प्रेरित था। ये बाकी आप वीडियो को पॉज कर आराम से पढ़ सकते हैं, इससे आपका टाइम वेस्ट होगा। सिर्फ आप ये आपको नॉलेज के लिए बता रहा हूँ कि आपके एग्जाम में क्या पूछ सकते हैं। तो एग्जाम में आपसे ये पूछ सकते हैं कि इसकी स्थापना कब हुई थी, तो 1994 में हुई थी। इसका मुख्यालय इसमें कहाँ पर है? पुणे में है। और इसके पास 5 करेंसी चेस्ट है, जो कि मुंबई में है, दिल्ली में है, चेन्नई, कोलकाता और बंगलोर में है। ओके, तो ये 5 इसकी करेंसी चेस्ट है। IndusInd bank, okay, IndusInd bank, क्योंकि इसमें ये जो एल है ये साइलेंट रहेगा। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि उत्तर प्रदेश राज्य का नया मुख्य सचिव किन्हें नियुक्त किया गया है। तो आपके सामने इसके ऑप्शन आ रहे हैं। पहला ऑप्शन है Durga Shankar Mishra, option B Vijayvardhan Singh, third Mohan Agarwal, fourth Ganeshi Lal. तो इसका सही आंसर क्या होगा? उत्तर प्रदेश राज्य का नया मुख्य सचिव किन्हें बनाया गया है? तो वो बनाया गया है ऑप्शन नंबर ए, यानी दुर्गा शंकर मिश्र को। ये जो फोटो आप देख रहे हो ये इन्हीं महाशय की है, दुर्गा शंकर मिश्र की। ओके, तो चलिए इनके बारे में थोड़ा सा पढ़ते हैं कि ये किनके स्थान पर अभी बने हैं। तो ये जो राजेंद्र कुमारी तिवारी है उनके स्थान पर इन्हें यहाँ पर नियुक्त किया गया है। ये जो राजेंद्र कुमारी तिवारी थी 1900 बैच की IAS अधिकारी है, जो कि अभी केंद्रीय प्रतिनियुक्ति पर दिल्ली चले गए हैं। तो उनके स्थान पर अभी दुर्गा शंकर जो मिश्र है उनको उत्तर प्रदेश का नया मुख्य सचिव बनाया गया है। ओके, और ये 1900 बैच के उत्तर प्रदेश काडर के आईएएस ऑफिसर है दुर्गा शंकर मिश्र। ये और साथ में इसी समय ये दिल्ली मेट्रो रेल कॉरपोरेशन के अध्यक्ष भी है। तो ये भी आप एग्जाम में आपसे पूछ सकते हैं कि दिल्ली मेट्रो रेल कॉरपोरेशन के अध्यक्ष कौन है, तो ये महाशय जिनका नाम क्या है, दुर्गा शंकर मिश्रा, जो कि अभी हाल ही में उत्तर प्रदेश के नए मुख्य सचिव बनाए गए हैं। ओके, तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। भारतीय सेना के द्वारा हाल ही में क्वांटम प्रयोगशाला कौन से राज्य में स्थापित की गई है? ओके, ऑप्शन है हरियाणा में, ऑप्शन बी मध्य प्रदेश में, ऑप्शन सी उत्तर प्रदेश में, ऑप्शन डी हिमाचल प्रदेश में। तो इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही answer option number B Madhya Pradesh में। तो इन दोनों से आप रिलेट कर सकते हो कि हिमाचल प्रदेश में हमने क्या पढ़ा था कि हिमाचल प्रदेश ने विजय हजारे ट्रॉफी 2021 जीती है, जो इन्होंने पहली बार जीती है। उत्तर प्रदेश का जो नया अभी जो चीफ सेक्रेटरी है, जो नया मुख्य सचिव किसे बनाया गया है, तो दुर्गा शंकर मिश्रा को बनाया गया है। ओके, और ये हरियाणा है। हरियाणा की स्थापना कब हुई थी? तो 1 नवंबर 1966 को इसकी स्थापना हुई थी। और यहाँ पर टोटल 22 जिले हैं हरियाणा के अंदर। और फिलहाल हरियाणा के सीएम कौन है? तो मनोहर लाल है, खट्टर है। ओके, तो चलिए थोड़ा सा इसके बारे में पढ़ते हैं क्वांटम प्रयोगशाला। बाकी चीजें तो आप आराम से वीडियो को पॉज कर कर पढ़ सकते हैं, जो कुछ चीजें आपके एग्जाम में आ सकती है वो आपको मैं बता रहा हूँ कि क्वांटम प्रयोगशाला को भारतीय सेना ने कहाँ पर स्थापित किया है, तो ये मध्य प्रदेश के महू में इसकी स्थापना हुई है। नेक्स्ट है, इन्होंने यहाँ पर एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस केंद्र भी यहाँ पर इन्होंने स्थापित किया है। मध्य प्रदेश के सीएम कौन है अभी? तो शिवराज सिंह चौहान अभी फिलहाल में यहाँ के सीएम है। बाकी जो क्वांटम कंप्यूटर है वो किस में गणना करता है? तो वो क्यूबिट्स में गणना करता है। ये आप एग्जाम में आपसे पूछ सकते हैं अगर कोई कंप्यूटर का क्वेश्चन आता है लेटेस्ट तो, कि क्वांटम कंप्यूटर किस में गणना करता है, तो क्यूबिट्स में ये गणना करता है। बाकी आप वीडियो को पॉज कर आराम से इसको पढ़ सकते हैं, या फिर आप प्रैक्टिस करने के लिए वीडियो के नीचे आपको लिंक मिलेगा हमारे ब्लॉग का, वहां पर जाकर आप आराम से इनको दोबारा से इसकी रिवीजन कर सकते हैं और साथ में अपना स्कोर चेक कर सकते हैं। ओके, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा झांसी रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या रखने की घोषणा की गई है। तो पहला क्वेश्चन तो एग्जाम में ये बनेगा कि झांसी रेलवे स्टेशन कौन से राज्य में है, तो उत्तर प्रदेश राज्य में है। तो आपके ऑप्शन है <clears throat> Mannu railway station, Yogi railway station, Veerangana Lakshmibai railway station, fourth Bhagirathi railway station. तो इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर है, सॉरी, ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी आएगा, वीरांगना लक्ष्मीबाई रेलवे स्टेशन। ठीक है, इसका ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। पहले इसका नाम क्या था? तो झांसी रेलवे स्टेशन इसका नाम था। ये जो झांसी रेलवे स्टेशन है ये रानी लक्ष्मीबाई की जब निधन होता है तो उसके बाद अंग्रेजों ने 1880 में ये रेलवे स्टेशन बनवाया था। ओके, 1880 में ये बनवाया था। ये इसका नया नाम है वीरांगना लक्ष्मीबाई रेलवे स्टेशन। और ये जो झांसी का जो किला है, ये जो शहर है झांसी, ठीक है, ये कब बसा था? तो ये 9वीं शताब्दी में बसा था, जिसे, और इसके अंदर झांसी के किले का जो निर्माण था वो किसने करवाया था? तो ओरछा शासक था वीर सिंह बुंदेला ने करवाया था। कब? 1613 ईस्वी के अंदर। और बाकी चीजें आप आराम से वीडियो को पॉज करिए और पढ़िए, बाकी इसमें ज़्यादा एग्जाम में नहीं आएगा। सिर्फ आपसे इतना पूछ सकते हैं कि झांसी रेलवे स्टेशन कौन से राज्य में, तो यूपी में है। और इसका नया नाम क्या रखा है? तो वीरांगना लक्ष्मीबाई इसका नया नाम है रखा है। आज का हमारा लास्ट 10वां क्वेश्चन है, श्यामा प्रसाद मुखर्जी रूरबन मिशन में कौन सा राज्य शीर्ष पर रहा है? तो ऑप्शन है हरियाणा, राजस्थान, तेलंगाना या फिर मध्य प्रदेश। तो इसका सही आंसर क्या होगा? तेलंगाना इसका बिल्कुल सही आंसर है। ये जो श्यामा प्रसाद मुखर्जी रूरबन मिशन है ये 21 फरवरी 2016 को इसकी शुरुआत हुई थी, लगभग इसे 5 साल, अभी 2022 में जो फरवरी आएगा तो लगभग इसे 6 साल यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगी। और ये एक सेंटर स्पॉन्सर स्कीम है, यानी केंद्र से प्रायोजित ये योजना है। आपके एग्जाम में ये भी पूछ सकते हैं। और इसे कौन सा मंत्रालय चला रहा है? तो इसे केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय द्वारा इसे स्थापित है या इसे संचालन इसका किया जा रहा है, जिसमें टोटल 300 ग्रामीण क्लस्टर इसमें सेलेक्ट किए जाएंगे और उन्हें अच्छे ढंग से उन्हें विकसित किया जाएगा। ठीक है, तो ये आपका क्वेश्चन था कि श्यामा प्रसाद मुखर्जी रूरबन मिशन में कौन सा राज्य शीर्ष पर रहा है? तो तेलंगाना यहाँ पर शीर्ष में रहा है। ओके, तो ये आज की हमारी नए साल की पहली वीडियो थी। I hope कि आपको पसंद आई होगी। पहला लेक्चर है तो थोड़ा सा आपको दिक्कत हो सकती है, तो धीरे धीरे हम जैसे हम क्लासें कंटिन्यू करेंगे तो आपको क्वालिटी में काफ़ी कुछ इम्प्रूवमेंट देखने को मिलेगी, साउंड क्वालिटी में और बाकी सारी कई चीज़ों में मैं कोशिश करूँगा थोड़ा सुधार करने की। तो नया साल आपके लिए अच्छा हो, ऑल the best, जय हिंद। कल मिलते हैं ठीक इसी टाइम सुबह 6 बजे। और आप इस करंट अफेयर की रिवीजन के लिए आप हमारे ब्लॉग पर विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या आप डायरेक्ट गूगल में जाकर www.exampasskare.com को भी विजिट कर सकते हैं। ओके।